अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं शुमाइला मिर्ज़ा और आज आप लोगों से एक keratin treatment का रिव्यू शेयर करूंगी। डेमो भी दिखाऊंगी और आपको पता चलेगा कि यूजेज भी किस तरीके से है इसका, इसलिए वीडियो को देखिएगा बिल्कुल एंड तक और कोई चीज़ आपने स्किप नहीं करनी। डिलक्स का है keratin treatment जिसके अंदर हमें तीन साशे मिलते हैं। एक है इसके अंदर शैम्पू, एक है कंडीशनर और थर्ड है हमारा हेयर मास्क। इसको मैं टू टाइम यूज़ कर चुकी हूँ और फर्स्ट टाइम की कंडीशन भी आपको दिखा देती हूँ। कहाँ से मैंने परचेज़ किया है, इंस्टाग्राम का लिंक आपको मिल जाएगा, कनाडा बेस्ड ब्रांड है ये। और सबसे पहले जो है शैम्पू हमने ले लेना है, उसको एक बाउल में रखेंगे और शैम्पू को पानी में, थोड़े से पानी में मिक्स कर लेंगे। ये हेयर्स की जो है कंडीशन थी फर्स्ट टाइम, और फर्स्ट टाइम जब मैंने अप्लाई किया है इसके बाद की कंडीशन भी आपको नज़र आ जाएगी क्योंकि हेयर्स जो है वो डाइड हैं। थोड़ा सा शैम्पू मैंने ले लिया है, एक बाउल के अंदर मिक्स कर लेंगे एक थोड़े से पानी के अंदर, और एक सेकंड बाउल हम ले लेंगे जिसके अंदर हम ऐड करेंगे हमारा जो हेयर कंडीशनर है उसको। शैम्पू वेट हेयर्स के ऊपर अप्लाई करने के बाद जो है हम हेयर कंडीशनर दो से तीन मिनट के लिए अप्लाई करेंगे। तमाम इंस्ट्रक्शंस वगैरह फ्लैप्स के ऊपर, सैशेस के ऊपर लिखी हुई हैं, लेकिन रिज़ल्ट जो है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। इस तरीके से मैंने दोनों चीज़ें ले ली हैं बाउल में ताकि आसानी रहे। और उसके बाद शैम्पू करने के बाद जो है जनाब ये है हमारा आफ्टर कंडीशनिंग के रिज़ल्ट, और आप देख सकते हैं कि किस तरीके से अभी हेयर्स जो हैं वो गीले हैं। इसके बाद मैं इनको ब्लो ड्राई करूँगी। ब्लो ड्राई करने के बाद भी आपको दिखाती हूँ। शैम्पू जब भी आप यूज़ करें, किसी भी ब्रांड का यूज़ करें, तो हमेशा जो है पानी के अंदर मिक्स करके उसको यूज़ करें। इससे क्या होता है कि आपका जो डेंड्रफ का इशू आता है कि फ़लाँ चीज़ के साथ हमें डेंड्रफ हो गई, वो नहीं होता। तो ये है केराटिन डिलक्स का हेयर मास्क। फर्स्ट टाइम मैंने यूज़ नहीं किया था, जो आपको रिज़ल्ट दिखाया है। सेकंड टाइम अब मैं यूज़ कर रही हूँ ये तीनों चीज़ें। थोड़ा सा हेयर मास्क जो है हमने ले लेना है अपने पाम के ऊपर और उसके बाद तमाम बालों के अंदर जो है थोड़ा थोड़ा करके इस तरीके से लगा लेना है। रूट से लेके एंड तक इसको अप्लाई करना है अच्छे तरीके से। और अगर आप किसी का कर रहे हैं, कस्टमर का कर रहे हैं, तो फिर आप थोड़े थोड़े जो सेक्शंस हैं वो लेकर भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अपना अपने हेयर्स के ऊपर लगा रहे हैं तो फिर तमाम हेयर्स के ऊपर इस तरीके से अप्लाई करके हल्का सा इसका मसाज कर लेना है। हाँ, एक चीज़ और मैं बता दूं कि जिन लोगों के स्प्लिट एंड्स होते हैं, सैशाखा हेयर्स होते हैं, तो वो ख़वातीन ज़रूर अपने स्प्लिट एंड्स के ऊपर जो है थोड़ा सा हेयर मास्क लगा के उसको अच्छे तरीके से दोनों हथेलियों के दरमियान में लेके उसको हल्का सा मसाज कर लें। अब जो है इस दफ़ा मैंने ब्लो ड्राई पहले नहीं किया, कॉम्बिंग करने के बाद जो है मैं डायरेक्ट हेयर स्ट्रेटनिंग कर रही हूँ। आप जानते हो कि हेयर स्ट्रेटनिंग से जो है वो हेयर्स ड्राई भी हो जाते हैं और हल्का सा बस टॉवल के साथ जो है वो सुखा लिए थे हेयर्स और उसके बाद इस तरीके से हेयर स्ट्रेटनिंग जो है वो स्टार्ट कर ली। अच्छा, जब अपनी हम हेयर स्ट्रेटनिंग कर रहे होते हैं या मेकअप कर रहे होते हैं उसमें डिफरेंस होता है और दूसरे का जब हम कर रहे होते हैं कस्टमर का या किसी और का तो उसमें डिफरेंस होता है। तकरीबन जो मेथड है वो सेम है कि आपने सेक्शंस ले लेके करना है। जो मैं कॉम यूज़ कर रही हूँ ये टेल कॉम है। टेल कॉम के साथ आप इस तरीके से सेक्शंस लेते जाएं और ये आपके पास जो है वो हेयर स्ट्रेटनर होना चाहिए, उसके साथ आप स्ट्रेट करते जाइए। अच्छा, जो हेयर स्ट्रेटनर होता है उसकी हीट अगर बहुत ज़्यादा आप रखेंगे डाइड हेयर्स के ऊपर तो वो मज़ीद जो है उसके जो फॉलिकल्स हैं ओपन हो जाते हैं, तो इस तरीके से प्रॉब्लम जो है वो जनरेट होती है। कम से कम रूट से दो इंचेस का फासला लेके आपने जो है वो हेयर स्ट्रेटनिंग करनी होती है और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता से करके लेकर जाना होता है बिल्कुल एंड तक। इस तरीके से क्या होता है कि आपकी हेयर्स जो हैं वो ड्राई भी हो जाते हैं, स्ट्रेट भी हो जाते हैं। और उसके बाद जनाब हमने ब्लो ड्राई कर लिया है। ब्लो ड्राई करने से एंड पे ये होगा कि जो मैं ब्रश यूज़ कर रही हूँ ये ब्लो ड्राई वाला ही ब्रश है। तो यहाँ पर ब्लो ड्राई के साथ मैं ब्रश इसलिए यूज़ कर रही हूँ ताकि हेयर्स जो हैं वो अच्छे से स्ट्रेट हो जाएं और नीचे से हल्का सा हम कर्ल भी दे देंगे। अब आप देख सकते हैं कि क्या कंडीशन इसकी आ रही है हेयर्स की, पहले क्या कंडीशन थी और अब बिल्कुल स्ट्रेट हो गए हैं। और हाथों के साथ भी अगर मैं कॉम करती हूँ तो बहुत ही अच्छा आ रहा है, मतलब ये टैंगल फ्री हो गए हैं। जबकि फ़र्स्ट टाइम जब मैंने इसको यूज़ किया था तो बहुत ज़्यादा टैंगल्स थे मेरे हेयर्स के अंदर। और ये इसका फाइनल रिज़ल्ट है, आप देख सकते हैं बहुत ही स्मूथ हुए हुए हैं। कोई मैंने हेयर सीरम यहाँ पे यूज़ नहीं किया, बिल्कुल टोटल इसी का रिजल्ट।
तो सीरम इसके अंदर मैंने इसलिए यूज़ नहीं किया ताकि अच्छे तरीके से आप लोग खुद इसका रिज़ल्ट देख सकें कि किस तरीके का प्रोडक्ट है। और बाकी मिलते हैं नई वीडियो में।